भाई इंडिया में चाहे जो मर्जी ओकेजन हो, शादी हो, रिलीजियस फेस्टिवल हो या फिर कोई पॉलिटिकल रैली ही क्यों ना हो, हर जगह हमें यहाँ पे Loud स्पीकर्स का इस्तेमाल होते हुए दिखाई देता है। लेकिन कई बार यही Loud स्पीकर्स जो हैं हमारे लिए परेशानी का सबब बन जाते हैं, क्योंकि ये जो है बहुत ही ओड आवर्स पर इनका इस्तेमाल किया जा रहा होता है। जैसे कि रात को दो बजे अगर कोई Loud स्पीकर बजा रहा हो, या फिर इनका इस्तेमाल जो है वो साइलेंस जोन्स जैसे कि स्कूल्स या हॉस्पिटल्स के आसपास किया जा रहा हो। ऐसे में हम बहुत ही लाचार और बेबस फील करते हैं, क्योंकि हमारे पास यहाँ पर नॉलेज नहीं है उन कानूनी प्रावधानों की जिनकी मदद लेकर हम इसको बंद करा सकते हैं। आज की वीडियो में हम उन्हीं लीगल प्रोविजंस की बात करेंगे। So welcome to StudyIQ, my name is Chand Kubba and अगर आप मुझसे जुड़ना चाहें तो इनमें से किसी भी माध्यम से मुझसे जुड़ सकते हैं। सबसे पहले तो हम बात कर लेते हैं कि लाउड म्यूजिक या noise pollution, या यूँ कहें कि नॉइस का यहाँ पर क्या मतलब है, यानी कि शोर को यहाँ पर किस तरह से डिफाइन किया जा सकता है। देखिए भाई, बहुत ही आसान भाषा में अगर हम कहें कि शोर क्या होता है, ऐसी ध्वनि जो कि मुझे परेशान कर रही हो और जिसको मैं सुनना ना चाहता हूँ। बेसिकली क्या है, an any unwanted sound that causes annoyance, irritation और pain to the human ear is termed as noise. यानी कि कोई ऐसी ध्वनि जो मुझे इरिटेट कर रही हो, मुझे यहाँ पर कानों में दर्द कर रही हो, उसको मैंने यहाँ पर शोर कहा। इसको मेजर कैसे करते हैं, तो कहते हैं जी ए वेटेड डेसिबल करके एक यूनिट होती है जिसके तहत इसको मेजर किया जाता है। अब हर एरिया के लिए यहाँ पर मैक्सिमम लिमिट्स जो हैं, ए वेटेड डेसिबल यूनिट्स की जो मैक्सिमम लिमिट्स हैं नॉइस की, वो सेट की गई हैं, वो हम आगे जाकर देखेंगे। उससे पहले हम ये देख लेते हैं कि कौन से कौन से कानून हमें यहाँ पर हेल्प करेंगे इस मैटर से डील करने में। सबसे पहले यहाँ पर एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट आता है 1986 का, जिसके तहत यहाँ पर कुछ रूल्स बनाए गए हैं टू, 2000 में। कौन से रूल्स हैं? The noise pollution regulation and control rules. The noise pollution regulation and control rules हैं जी 2000 के, जो कि एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट के तहत बनाए गए हैं, जो कि यहाँ पर noise pollution से डील करते हैं। दूसरा हम यहाँ पर बात करेंगे आईपीसी सेक्शन, अ, 290 की, जो कि है, अ, यहाँ पर किससे डील करता है, पनिशमेंट फॉर पब्लिक न्यूसेंस से। Let's begin with the IPC only. सबसे पहले छोटी सी प्रोविजन आईपीसी की वो देख लेते हैं। आईपीसी की जो ये प्रोविजन है 290, जो सेक्शन 290 है, वो बात करता है पब्लिक न्यूसेंस के बारे में, यानी कि सार्वजनिक उपद्रव के बारे में। बेसिकली ये कहता है कि भाई अगर इस कोड में कहीं और किसी अपराध के लिए पनिशमेंट नहीं मिल रही है, यानी कि कोई पब्लिक न्यूसेंस के लिए कोई पनिशमेंट नहीं मिल रही है, तो उसको दो सौ रुपये तक का फाइन लगा दो। क्या कहता है एक बार पढ़ लेते हैं। कहता है जी whoever commits a public nuisance, कोई अगर पब्लिक न्यूसेंस कर रहा है, कोई सार्वजनिक उपद्रव कर रहा है, in any case not otherwise punishable by this code, then shall be punished by the, uh, you know fine which may extend to two hundred rupees, यानी कि दो सौ रुपये तक का फाइन लगाया जा सकता है। साथ ही में आपको करना क्या है, आपको यहाँ पर पुलिस को फोन करना है एंड पुलिस के पास ये पावर्स भी हैं कि वो आए अगर यहाँ पर पब्लिक न्यूसेंस हो रहा है, यानी कि कोई रात को let's say बारह या दस बजे के बाद भी, आम दिनों में कोई दस बजे के बाद भी यहाँ पर जो है लाउड म्यूजिक बजा रहा है, तो पुलिस के पास ये पावर्स हैं कि वो आ सकते हैं, उस म्यूजिक को बंद करवा सकते हैं, नॉइस प्रोड्यूसिंग इंस्ट्रूमेंट को यहाँ पर बंद करवाया जा सकता है एंड फर्दर उसको यूज़ करने से मना करके पुलिस जा सकती है।
साथ ही में अगर शिकायत यहाँ पर दर्ज कराई जाती है तो सेक्शन 290 के अंडर उसके जो भी व्यक्ति यहाँ पर ऐसा कर रहा है उसके खिलाफ शिकायत दर्ज कराई जा सकती है एंड उसको दो सौ रुपये तक का जुर्माना लगाया जा सकता है। दूसरी हमने जो बात की थी लीगल प्रोविजन की, वो थे ये rules, the noise pollution regulation and control rules 2000, जो कि ईपीए यानी कि एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट के तहत बनाए गए हैं। ये मेन रूल्स हैं जो कि डील करते हैं एनवायरमेंटल पोल्यूशन से एंड noise pollution खास करके उससे। सबसे पहले तो हम ये देख लेते हैं कि इन रूल्स के तहत जो है कुछ जो एरियाज हैं, जो हमारे एरियाज होते हैं उनको यहाँ पर डिवाइड किया गया है एंड noise pollution की जो अपर लिमिट है वो यहाँ पर सेट कर दी गई है। इंडस्ट्रियल एरियाज की अगर हम बात करें तो यहाँ पर डे टाइम में मैक्सिमम जो नॉइस प्रोड्यूस हो सकती है वो है 75 डेसिबल्स एंड नाइट टाइम में मैक्सिमम जो नॉइस प्रोड्यूस हो सकती है वो है 70 डेसिबल्स। कमर्शियल एरियाज में यही जो लिमिट है 65 डेसिबल्स रह जाती है डे के लिए एंड 55 डेसिबल्स रह जाती है नाइट के लिए। रेजिडेंशियल एरिया के लिए 55 डेसिबल्स डे टाइम में है एंड 45 डेसिबल्स नाइट टाइम में है। साइलेंस जोन्स में 50 decibels day time and 40 decibels night time. अब day and night, day and night time का क्या मतलब है वो भी यहाँ पर बता दिया गया। कहता है जी डे टाइम का मतलब क्या होगा, सुबह के 6 बजे से लेकर रात के 10 बजे तक, एंड नाइट टाइम का मतलब क्या होगा, रात के 10 बजे से लेकर सुबह के छह, छह बजे तक। फिर साइलेंस जोन का जो इसने जिक्र किया कि साइलेंस जोन में मैक्सिमम 50 डेसिबल्स डे टाइम में हो सकती है एंड 40 डेसिबल्स नाइट टाइम में, तो साइलेंस जोन्स को भी यहाँ पर एक्सप्लेन कर दिया गया। Any area comprising not less than 100 metres, यानी कि जो हमारे स्कूल्स हैं, हमारे हॉस्पिटल्स हैं, एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस हैं, कोर्ट्स हैं, religious places हैं, उनके आसपास का 100 मीटर का दायरा हो गया। मान लीजिए ये स्कूल है, स्कूल का जो 100 मीटर्स का रेडियस है वो यहाँ पर जो है वो एक साइलेंस जोन बना दिया जाता है। सो यहाँ पर ये अपर लिमिट्स दे दी गई हैं, यानी कि अगर आप यहाँ पर कोई म्यूजिक सिस्टम यूज कर रहे हैं, ध्यान रखना है कि मैक्सिमम जो है यहाँ पर इससे ज़्यादा साउंड नहीं हो सकती, या फिर let's say कोई इंडस्ट्रियल इक्विपमेंट यूज़ हो रहा है जो कि साउंड प्रोड्यूस करता है तो मैक्सिमम लिमिट दिन में ये है, रात में ये है। सो इस तरह से यहाँ पर पहली बात तो ये कि अपर लिमिट सेट हो गई, तो एक लिमिट लगा दी कि भाई इससे ज़्यादा होते ही आप ऑफेंस कर रहे हो या फिर यहाँ पर इस कानून को तोड़ रहे हो। अच्छा, रिस्ट्रिक्शंस क्या है Loud Speakers के इस्तेमाल पर, अब वो देख लेते हैं। यानी कि एक तो अपर लिमिट लगा दी, दूसरा हमें यहाँ पर कुछ रिस्ट्रिक्शंस भी लगाई गई हैं, वो भी देख लेते हैं। Restrictions on the use of loud speakers या public address systems and sound producing instruments, क्या रिस्ट्रिक्शंस है सबसे पहले देख लेते हैं। सबसे पहले तो ये कि अगर आपको Loud Speakers का इस्तेमाल करना है तो आपको अथॉरिटी से रिटर्न परमिशन लेनी होगी। जो आपकी म्यूनिसिपैलिटीज हैं उनसे आपको रिटर्न परमिशन लेनी पड़ती है कि भाई हम इस ओकेजन के लिए, let's say मेरे घर में कोई शादी है, इस ओकेजन के लिए मैं यहाँ पर जो Loud Speaker इस्तेमाल करना चाहता हूँ। दूसरी बात यह कि अ Loud Speaker और अ पब्लिक एड्रेस सिस्टम और any other sound system shall not be used at night time except in closed premises और for communication within like auditoria और कॉन्फ्रेंस रूम्स और कम्युनिटी हॉल्स और बैंकेट हॉल्स और ड्यूरिंग अ पब्लिक इमरजेंसी। देखिए भाई, अगर आप एक कोई बहुत बड़े ऑडिटोरियम में हैं, बैंक्वेट हॉल में हैं या फिर ऐसी कोई लोकेशन पे हैं जहां पर Loud Speaker का इस्तेमाल हो रहा है, तो वो रात के समय में किया जा सकता है, लेकिन उसी प्रीमाइसिस तक उसकी जो है लिमिट होनी चाहिए। आप उन जो उस प्रीमाइसिस के अंदर हैं, जैसे बैंकेट हॉल के अंदर, बैंकेट हॉल के अंदर जो लोग हैं उनसे आप कम्युनिकेट करने के लिए या उनको यहाँ पर म्यूज़िक सुनाने के लिए यहाँ पर इन इंस्ट्रूमेंट्स का इस्तेमाल कर सकते हो, लेकिन इससे जो है बाहर किसी को परेशानी नहीं होनी चाहिए, वो यहाँ पर स्पष्ट किया गया है। अच्छा, दूसरी बार हमें यहाँ पर देखने को मिलता है कि state government may subject to some terms and conditions permit use of loud speaker और public address system and the during the night hours between 10 to 12 midnight on or during any cultural or religious festive occasion of a limited duration not exceeding 15 days in a calendar year. देखिए भाई, सिंपल सी बात है, कई बार हमें यहाँ पर देखने को मिलते हैं कि कोई रिलीजियस फेस्टिवल आ गया, let's say Navratri ही आ गया। अब ऐसे में क्या है कि स्टेट गवर्नमेंट यहाँ पे रात को 12 बजे तक भी परमिशन दे सकती है, लेकिन मैक्सिमम जो है एक साल में 15 दिन के लिए दी जा सकती है ये परमिशन। 15 दिन से ज़्यादा के लिए ये परमिशन एक साल में नहीं दी जा सकती। क्यूमुलेटिवली हो सकता है कि हफ्ता इस बार दे दी, हफ्ता अगले 6 महीने बाद दे दी, तो मैक्सिमम 15 दिन की परमिशन यहाँ पर इसमें कही गई है कि आप दे सकते हो रात के 12 बजे तक के लिए म्यूजिक सिस्टम को इस्तेमाल करने की। दूसरी बात ये कि एक और बहुत ही शानदार बात कि let's say एक एग्जांपल लेते हैं कि मैं अपने घर में एक बहुत ही बड़ा म्यूजिक सिस्टम ले आया एंड मैंने सुनना था गाना, लेकिन मेरी मन में इच्छा आई कि यार मैं पड़ोसियों को भी सुनाऊंगा। एंड कई लोग ऐसे होते भी हैं कि घर में गाना बजाते हैं लेकिन ऐसा बजाते हैं कि पड़ोसियों को भी सुनाई देता है। अब ऐसे में इन लोगों के ऊपर क्या कोई पाबंदी है? तो बिल्कुल है। उसके लिए यहाँ पर क्या हमने देखा, आई मीन क्या है यहाँ पर रूल, वो भी देख लेते हैं। Let's say ये मेरा घर है। अब हमने क्या कहा था, रेजिडेंशियल एरियाज के लिए मैक्सिमम यहाँ पर कितना होता है, 55 डेसिबल जो है अपर लिमिट है डे टाइम में एंड 45 जो है नाइट टाइम में। सो let's say ये मेरा घर है, ये 55 जो डेसिबल जो है अपर लिमिट क्या है डे टाइम में है, 45 कब है नाइट टाइम में। अब मैं अपने घर में अगर कोई म्यूजिक सिस्टम बजा रहा हूं तो वो कब दूसरों के लिए परेशानी का सबब माना जाएगा, वो हम यहां पर देख रहे हैं। Let's say मैंने म्यूजिक सिस्टम यहां पर प्ले किया एंड आप मेरे घर की जो पेरिफेरी है, यानी कि ये जो मेरे घर की बाउंड्री वॉल है, यहां पर खड़े होकर नोट करोगे कि भाई जो मेरे घर से साउंड आ रही है, यहां पर जो साउंड आ रही है वो कितनी आ रही है। अगर वो यहां पर इतनी साउंड है कि 55 प्लस 5 जाए, यानी कि 60 डेसिबल्स जाए दिन में एंड 50 डेसिबल्स जाए रात में, तो 55 प्लस 5 यानी कि 50 डेसिबल से ज्यादा जाए रात में, तो ये एक पनिशेबल ऑफेंस होगा। मैं दोबारा रिपीट कर दूं क्या कहता है, दोबारा देख लेते हैं। The peripheral noise level of privately owned sound system और a sound producing instrument shall not at the boundary of the private place exceed by more than 5 decibels the ambient noise standard specified for the area in which it is used.
तो क्या हो गया, जो रेजिडेंशियल एरिया है उसके लिए यहाँ पर कितनी नॉइस लेवल जो है आउटर जो, जो यहाँ पर स्पेसिफाइड है वो क्या है, 55 डेसिबल्स एंड 45 डेसिबल्स। तो हम दिन की बात करते हैं तो दिन में मैं कितनी ज़्यादा यहाँ पे साउंड प्रोड्यूस कर सकता हूँ, मैक्सिमम 60 डेसिबल्स, यानी कि बाउंड्री पर जो मैक्सिमम साउंड आनी चाहिए 60 डेसिबल्स आनी चाहिए। अगर बाउंड्री पर 61 भी आ गई तो मैं एक, एक पनिशेबल ऑफेंस यहाँ पे कर रहा हूँ under this I, this EPA act. इसी तरह से रात की अगर बात करें तो मेरा म्यूजिक सिस्टम ये पड़ा है, मैंने यहाँ से बजाना शुरू किया म्यूजिक सिस्टम, बाउंड्री पे कोई व्यक्ति यहाँ पर रिकॉर्ड कर रहा है कि भाई देखते हैं कितने इसके डेसिबल्स आ रहे हैं, कितने आने चाहिए थे मैक्सिमम 50, क्यों, जो नॉर्मल लिमिट है उससे 5 प्लस जा सकता है, that's it. So maximum decibels कितने हैं, 50 होने मेरे कितने हो गए, लेट्स से 55 हो गए। अब ये एक पनिशेबल ऑफेंस हो गया, राइट। सो बेसिकली क्या है कि आप अपने घर के अंदर भी कोई अनलिमिटेड यहाँ पर डेसिबल्स तक नहीं जा सकते यहाँ पर, या फिर ऐसा नहीं है कि बिल्कुल आप यहाँ पर जो है अनकंट्रोलेबल हो जाओ, उसके ऊपर भी यहाँ पर इन्होंने लिमिट लगा दी है अंडर दीज रूल्स। अच्छा, कई लोग यहाँ पर सोच रहे होंगे कि यार इन लिमिट्स को जानता कौन है या इन लिमिट्स को मानता कौन है। देखिए भाई, वो अलग बात है कि मान नहीं रहे क्योंकि अवेयरनेस नहीं है, लेकिन पनिशेबल बहुत बड़ी है, उस चीज़ को आप गारंटी मान के चलो। कहता है जी penalty for contravention of the provisions of the act and the rule. अब पनिशेबल हैं ये, एंड इनकी एक बारी पनिशमेंट सुन लेते हैं, फिर आप लोगों को हो सकता है, क्योंकि देखो भाई जब तक अवेयरनेस नहीं होएगी तब तक हम खुद ही नहीं जानते तो दूसरों को इसको मानने के लिए कैसे मजबूर करेंगे। तो एक बार पनिशमेंट देख लेते हैं, फिर हम देखते हैं कि मानने हैं कि नहीं, है ना। कहते हैं जी whoever fails to comply with these rules, उनको क्या पनिशेबल, क्या पनिशमेंट मिलेगी, shall be punishable with the imprisonment for the term which may extend to 5 years. 5 साल तक की पनिशमेंट है भाई साहब, 5 साल, 5 साल तक की पनिशमेंट है अगर आप इन रूल्स को तोड़ते हुए पाए जाते हो। और फाइन कितना लग सकता है, 1 लाख रुपए। पहली इंस्टांस में 5 साल तक की पनिशमेंट हो सकती है, 1 लाख रुपए तक का फाइन या फिर दोनों आपको इंपोज किए जा सकते हैं। अच्छा, दूसरी बात सुन लो, लेट्स से आज आपको रोका गया कि भाई देख इसके बाद आपने म्यूजिक सिस्टम बंद कर दो, मत बजाओ। आप, आप हो, आपने सोचा कि यार एक बार हो गया कोई बात नहीं, आपने दोबारा इसको कंटिन्यूड रखा। आपको आज कहा गया कि म्यूजिक सिस्टम मत बता-, बजाओ आपको, या फिर आपको कहा गया कि भाई ये जो लाउड स्पीकर है बंद हो जाना चाहिए, आपके ऊपर फाइन लगा दिया गया, आपने फाइन इंपोज होने के बाद भी जो है उसको बजाना कंटिन्यू रखा। तो क्या होगा, जितने दिन के लिए आप यहाँ पर बजाते हो पर डे 5000 रुपीज़ तक का फाइन आपके ऊपर लग सकता है। लेट्स से आज आपके ऊपर 1 लाख रुपए का फाइन लग गया, आपको कहा कि भाई इसके बाद मत करना, आपने इसके बाद 10 दिन और बजाया, तो 10 दिन में 5000 रुपए के हिसाब से लगा लो, 50,000 रुपए और आपके ऊपर इंपोज होंगे। अगर आप ये एक साल लगातार बजाते हो, यानी कि आज आपके ऊपर 1 लाख रुपए फाइन लग गया, उसके एक साल लगातार आप इसको दोबारा कंटिन्यूड रखते हो, तो भाई अगली बार जो सजा जो मिल सकती है वो 7 साल तक की सजा भी मिल सकती है।
मैं दोबारा रिपीट कर दूं, एक बार आपको यहाँ पर दोषी ठहरा दिया गया ईपीए के तहत एंड आपको एक लाख रुपए मान लो जुर्माना हो गया। आपको कहा गया कि भाई इसके बाद अब अब मत तोड़ना ये रूल्स। आपने कहा सर मैं तो तोड़ूंगा, एंड आपने क्या किया, एक साल जो है लगातार तोड़ते रहे, किसी ने शिकायत नहीं की, लगन की भी तो कोई कार्रवाई नहीं हुई, एक साल आपको रोकते रहे, कुछ नहीं हुआ। आपको अब जब है जो दोबारा यहाँ पर अगर आपको लेके जाया जाता है तो यहाँ पर सात साल तक की सज़ा आपको यहाँ पर हो सकती है। अच्छा, ऐसे में हम एज अ नागरिक, एज अ सिटीज़न किसके पास जाएं और किसके पास यहाँ पे शिकायत करें कि भाई कोई एनवायरमेंटल पोल्यूशन जो है वो फैला रहा है या sound pollution फैला रहा है। तो यहाँ पर जो नोडल एजेंसी है भाई वो है central and state pollution control boards. Central and state pollution control boards जो हैं ये नोडल एजेंसीज हैं to implement these rules and to implement the environmental protection act. So basically आपको इनके पास जाना होगा, यानी कि central and state pollution control boards के पास, सीपीसीबी के पास जाओ या स्टेट पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड के पास जाओ एंड इनको जो है लिखा लिखित में शिकायत आप दे सकते हो। सो ये थी हमारी एक छोटी सी वीडियो जहां पर मैंने आपको बताने की कोशिश की कि भाई जो लाउड स्पीकर्स हैं वो यहाँ पर सिर्फ एंजॉयमेंट के लिए ही होने चाहिए, लेकिन दूसरों की परेशानी का सबब ना बने। I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आएगा। अगली वीडियो में फिर एक बार मिलेंगे। And in the mean time अगर आपको इस study iq course purchase कर रहे हो तो चांद 33 का एक कोड इस्तेमाल करके 33% का डिस्काउंट डिस्काउंट आपको मिलेगा। सो, अगली वीडियो में फिर एक बार मिलेंगे। Till then thank you and have a great day ahead.